नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। करण जौहर के talk show koffeewithkaran में इस बार वेटरन एक्ट्रेसेस नीतू कपूर और जीनत अमान शामिल हुए। उन्होंने शो में अपनी पर्सनल लाइफ से लेकर फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी कई बातें शेयर की। शो में नीतू कपूर ने ऋषि कपूर को एक सख्त बॉयफ्रेंड और पजेसिव हस्बैंड बताया। उन्होंने कहा, ऋषि हमेशा मुझे अपने आसपास देखना चाहते थे। मैं अपनी फैमिली लाइफ को एंजॉय करना चाहती थी, इसलिए फिल्में करना छोड़ दी थी। करण जौहर के शो कॉफी विद करण का ये आठवां सीजन चल रहा है। नीतू कपूर ने ऋषि कपूर से शादी के बाद फिल्में करना छोड़ दिया था। उन्होंने महज बीस इक्कीस साल की उम्र में बॉलीवुड छोड़ने के बारे में बात करते हुए कहा, मैंने पाँच साल की उम्र से काम करना शुरू किया था। मेरी फिल्म दो कलियां से मुझे लोगों का बहुत प्यार मिला। मैंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत में ही पॉपुलैरिटी देख ली थी। इस वजह से बाद में मेरे लिए फिल्में करना एक तरह से नौकरी जैसा हो गया था। मैंने पाँच साल से इक्कीस साल तक की उम्र के बीच लगभग सत्तर अस्सी फिल्में की थी। उन्होंने आगे कहा, मैंने इंडस्ट्री में पंद्रह साल काम किया है। बच्चों के जन्म के बाद मैं खुद का सारा समय अपने परिवार और बच्चों के साथ बिताना चाहती थी। ऋषि एक पॉजिटिव पति थे। वे हमेशा चाहते थे कि मैं उनके आसपास रहूं। मुझे भी अच्छा लगता था, इसलिए उस समय मेरी ज़िंदगी उन्हीं के इर्द गिर्द थी और परिवार के साथ थी। मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थी। मेरे परिवार में हर किसी के अंदर प्यार भरा हुआ था। मेरी सास अब तक की सबसे अच्छी इंसानों में से एक थी। मेरे ससुर भी एक कमाल के इंसान थे। हम सब एक खुशहाल पंजाबी परिवार की तरह रहते थे और खूब हंसी मजाक किया करते थे। जब मैं चेंबूर के देवनार कॉटेज में रहती थी, वे मेरी ज़िंदगी के सबसे अच्छे दिन थे। जीनत अमान ने अपनी पर्सनल लाइफ शेयर करते हुए बताया कि कैसे वे स्टारडम देखने के बाद मदरहुड को एंजॉय करने के लिए तैयार थी। वे इस बदलाव से अपनी ज़िंदगी में बेहद खुश थी। उन्होंने कहा, मैं इस बदलाव के लिए पूरी तरह से तैयार थी। मैं अपनी लाइफ के नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ना चाहती थी। मैंने माँ बनने के सफ़र में अपना हंड्रेड परसेंट दिया, बिल्कुल उसी तरह जैसे मैं फिल्मों में अपना हंड्रेड परसेंट दिया करती थी। इसलिए जब मैं अपने सफ़र को पीछे मुड़कर देखती हूँ तो मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि मैंने कुछ खोया है। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।